ही नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest for wealth में। दोस्तों बात करेंगे कल मार्केट कैसा रह सकता है, कौन से स्टॉक्स मूव कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Angel Broking, Upstox and Alice Blue में डीमैट अकाउंट ओपनिंग के लिंक मिलते हैं। हमारे लिंक से डीमैट अकाउंट ओपन करवाते हो तो हम आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अपने प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप पे ऐड कर लेते हैं। अभी अगर मैं बात करूं nifty की, तो nifty को मैं सबसे पहले आपके सामने वन डे के टाइम फ्रेम पे लेके आऊंगा। वन डे के टाइम फ्रेम पे अगर हम देखेंगे, एक हमें मार्केट में ट्रेंड लाइन बनती हुई दिख रही है। ये ट्रेंड लाइन यहाँ पे नीचे आने की संभावनाएं लग रही है मुझे, रिस्पेक्ट करता हुआ मिल सकता है। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे, मार्केट एक अप ट्रेंड में था, उसके बाद डाउन ट्रेंड में आया, काफ़ी ज़्यादा ये रिट्रेसमेंट हो गया, उसके बाद फिर से एक पुल बैक दिखा के वापस से नीचे आने की कोशिश कर रहा है। अभी अगर हम बात करें, यहाँ पे बहुत सारी पैटर्न्स फॉर्म हो रही हैं। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक आप हेड एंड शोल्डर भी अज्यूम कर सकते हो, राइट। एंड यहीं पे अगर आप देखोगे तो एक एम पैटर्न भी अज्यूम कर सकते हो। बहुत सारे पैटर्न्स यहाँ पे फॉर्म हो रही है। मार्केट एक बेरिश है, ये समझ में आ रहा है कि मार्केट थोड़ा सा भी बेरिश रह सकता है। मार्केट अगर क्लोजिंग इस ये वाला जो पैटर्न बना हुआ है, या यहाँ पर जो मार्केट चल रहा था इस तरह से नीचे आया, इस तरह से नीचे आने के बाद अगर ये क्लोजिंग नीचे ना दे के इसके ऊपर दे देता तो हम समझ लेते कि मार्केट जो है अब ऊपर जाने के कगार में आ गया है। लेकिन क्लोजिंग जो नीचे हुई है ये थोड़ा सा दिक्कत है। यहाँ पे अगर देखोगे कि पैटर्न भी है, इस पैटर्न का नाम क्या है, इसको क्या कहते हैं, आपको कमेंट करके बताना है। हर बंदे का कमेंट आना चाहिए अगर आप डेली लाइव में आते हो। वीडियो को लाइक कीजिए। इस पैटर्न को, ये तीन कैंडल्स हैं, इस पैटर्न को आप क्या कहोगे कमेंट करके बताइए। अभी मैं क्या बता रहा हूँ, यहाँ पे फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे मैं आऊँगा। देखिए कुछ न्यूज़ेस वगैरह भी चल रही हैं, मैं न्यूज़ वगैरह को एक बार साइड में रखता हूँ, मुझे कुछ न्यूज़ से मतलब नहीं है क्योंकि हम एक परफेक्ट टेक्निकल एनालिसिस्ट हैं, टेक्निकल एनालिसिस करते हैं, तो हमें न्यूज़ वगैरह को एक बार साइड में रख के सोचना है। तो यहाँ पे हम देखेंगे हमारे पास एक लेवल है, मार्केट अगर सेवनटीन टू नाइंटी के नीचे सस्टेन करने लग जाता है तो हमें एक बेरिश ट्रेंड स्टार्ट होता हुआ मिल जाएगा, क्योंकि टू नाइंटी के आसपास, थ्री हंड्रेड के आसपास से ही बहुत ज़्यादा अगर हम देखेंगे लेवल्स नज़र आ रहे हैं, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस सारे। यहाँ पे भी देखोगे सेम यही सपोर्ट वर्क कर रहा है, यहाँ पे सेम सपोर्ट वर्क कर रहा है, राइट। यहाँ पे भी वही सपोर्ट वर्क किया है, यहाँ पे एज रेजिस्टेंस इसने काम किया है, इसके ऊपर अभी यहाँ पे एज सपोर्ट भी वर्क कर रहा है। तो टू नाइंटी के नीचे अगर निकलता है हमारा मार्केट तो हम एक बेरिश ट्रेंड समझेंगे और हम सेलिंग करेंगे। हमारा टारगेट सेवनटीन वन हंड्रेड एंड उसके नीचे भी हो सकता है। बट अगर मार्केट एक बार ये जोन को, मतलब डे हाई को ब्रेकआउट दे देता है तो क्या होगा? अगर मैं एक बार यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा करूँ और इस एक दिन के कैंडल स्टिक को आप समझने की कोशिश करेंगे तो मार्केट में इमीडिएट सेलिंग आई है। यहाँ पे देखिए इमीडिएट सेलिंग आई है, राइट। सेलिंग आने के बाद मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट किया और फिर यहाँ पे एक रिकवरी भी आई, रिकवरी आई, लेकिन जिस जगह से सेलिंग आई थी उस जगह के आसपास मार्केट पहुंचा और इमीडिएट फिर से वहीं से सेलिंग आया और मार्केट फॉल किया। अभी एक price action भी हमें बेरिश ही नजर आ रहा है। ये एक स्विंग है छोटा सा, अगर इस स्विंग के ऊपर मार्केट निकलता है तो हो सकता है कि मार्केट कुछ इस तरह से डब्ल्यू पैटर्न बनाने की कोशिश करे।
तो बाइंग हम क्या कर सकते हैं, अगर मार्केट में बाइंग आती है, क्योंकि इतना नेगेटिव सिनेरियो है, अगर बाइंग आया तो अच्छा खासा तेजी मिलेगा, तो इस लेवल का क्रॉस होते ही हम बाइंग साइड में एक छोटा सा प्लान कर सकते हैं, लेकिन टारगेट हमारा यहाँ पर छोटा रहने वाला है। इसके ऊपर हम बाइंग प्लान करेंगे। टारगेट जो हमारा रहेगा वो फोर फिफ्टी फोर हंड्रेड के ऊपर करेंगे, फोर फिफ्टी या फिर फोर हाँ फोर सिक्सटी के अराउंड तक का रहेगा, और उसके ऊपर अगर निकलता तो एक बड़ा टारगेट हम उम्मीद कर सकते हैं, राइट। सेलिंग देखिए, मैं यहाँ पे क्यों आ, सेलिंग को भी मैं यहाँ पे मार्क कर सकता था थ्री ट्वेंटी के आसपास, बट मैं यहाँ पे क्यों मार्क किया है, क्योंकि थ्री ट्वेंटी के आसपास अगर मार्केट ब्रेक करता है, अगर मार्केट ने थ्री ट्वेंटी का लेवल, ये लेवल मार्केट ने ब्रेक किया तो इसके बाद नीचे मूव करने के लिए ज़्यादा स्पेस फिर बचेगा नहीं। यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो इसलिए मैंने ये सपोर्ट को भी ब्रेकआउट होने दिया कि इस सपोर्ट को भी ब्रेकडाउन अगर करता है तो और भी नीचे जाएगा। और वैसे भी मार्केट बेरिश है, उम्मीद है कि इसके नीचे ही खुले कुछ ऐसा हो, और अगर बुलिश खुलता है तो हम अपन कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि मैं न्यूज़ बेस पे अज्यूम कर रहा हूँ और टेक्निकल्स आपके सामने यहाँ पे प्रस्तुत कर दिया हूँ, राइट। अभी Banknifty को समझते हैं। Bank Nifty one day के टाइम फ्रेम पे सीधा आएंगे और सब कुछ यहाँ पे रिमूव कर दे रहा हूँ, ये जो लगा हुआ है इसको रिमूव कर देता हूँ। हाँ, वन डे के टाइम फ्रेम पे मार्केट क्या कर रहा है ये भी रिमूव कर देते हैं। वन डे के टाइम फ्रेम पे मार्केट को अगर ध्यान से समझेंगे, सेम Nifty की तरह यहाँ पे भी पैटर्न है, लेकिन ये जो आ, है ना, थोड़ा सा अभी ट्रेंड किस तरफ जाएगा ये समझ नहीं पा रहा है, क्योंकि ये जो स्विंग है, ये स्विंग इसका सपोर्ट है थर्टी एट थाउजेंड का, ये अभी जब तक ब्रेक नहीं हो रहा है तब तक हम इसमें कोई डिसाइड नहीं कर सकते हैं। हो सकता है मार्केट इस तरह से आया, इस तरह से थोड़ा सा पुल बैक लेके फिर से ऊपर निकल जाए, है ना। तो एक जो है हमारे पास लेवल ये थर्टी एट थाउजेंड का है, एक हमारे पास लेवल जो है ये एक सपोर्ट है, ये पूरा एक सपोर्ट है, यहाँ ध्यान से देखिए पूरा सपोर्ट है। तो अगर thirty eight thousand eight hundred के ऊपर मार्केट निकल रहा है तो हम बाइंग प्लान करेंगे। एंड सेम मार्केट अगर कल इस रेंज को डे लो को ब्रेक करता है तो थर्टी एट थाउजेंड का टारगेट हम ले लेंगे। तो आइए मैं आपको एक बार पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे एक्सप्लेन करता हूँ इसके पीछे का लॉजिक क्या है, कैसे मैंने ये डिसाइड किया, सॉरी कैसे मैंने ये डिसाइड किया। यहाँ पे आइए, अब यहाँ पे देखिए कल जो फ्राइडे का लो है वो है thirty eight thousand four hundred के अराउंड का, उसके नीचे भी हमारे पास एक सपोर्ट है जो कि है तीन सौ साठ के आसपास का। तो हम क्या करेंगे, थ्री सिक्सटी का ब्रेकडाउन होने देंगे। अगर मार्केट कल हमें थ्री सिक्सटी का ब्रेकडाउन दे रहा है तो हम एक सेलिंग प्लान करेंगे थ्री सिक्सटी के नीचे, और थ्री थर्टी एट थाउजेंड का हमारा जो है वो राउंड टारगेट रहने वाला है। एंड ऊपर जाता हुआ हमने क्या डिस्कशन किया, एट हंड्रेड का लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। मैं एट हंड्रेड का लेवल का वेट करूंगा, जैसे ही एट हंड्रेड का लेवल निकलता है हमारा ये गैप एक आपको दिख रहा है, ये गैप आपको फिल होता हुआ मिल जाएगा एट हंड्रेड के ऊपर। तो हमारा टारगेट बड़े आराम से थर्टी नाइन थाउजेंड का रहेगा, और थर्टी नाइन थाउजेंड के ऊपर अगर निकलता है हम और भी ऊपर के टारगेट्स अज्यूम कर सकते हैं, लेकिन अभी फिलहाल ये सिनेरियो है, सबको पता है मार्केट हो सकता है गैप डाउन ओपनिंग हो, हो सकता है, मैं वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। तो अगर मार्केट यहाँ पे खुलता है या थर्टी एट थाउजेंड के आसपास ही खुल जाता तो क्या करें सर? अगर नीचे खुल गया तो क्या करें? आप तो ये लॉजिक बता रहे हो, यहाँ पे अगर खुला तो क्रॉस किया तो हम सेल करेंगे, अगर नीचे खुल गया तो देखिए वहाँ पे आपको चाहे कल का दिन वेट करना पड़ जाए, आप वेट कर लीजिएगा, लेकिन price action को समझने की कोशिश कीजिएगा। गैप डाउन खुला, गैप डाउन खुलने के बाद क्या यहाँ पे बायर्स आ रहे हैं? यहाँ पे अगर मैं थोड़ा सा इसको स्मॉल करूंगा तो आपको चीज़ें समझ में आएंगी। देखिए, हाँ ये देखिए, ये जो चार्ट है, यहाँ पे मान लीजिए गैप डाउन खुल गया थर्टी एट थाउजेंड के आसपास में या इसके नीचे, तो क्या यहाँ से जैसे जिस तरह से यहाँ पे बार बार यहाँ पे हर्डल बना है, यहाँ पे हर्डल बना है, क्या यहाँ पे अगेन बायर्स आ रहे हैं या फिर और सेलर आ रहे हैं? अगर थर्टी एट थाउजेंड के नीचे निकलता है, साइकोलॉजिकल लेवल ब्रेक होगा एंड यहाँ पे कंसोलिडेट करके एक बेरिश कैंडल बनाता है, हम नया सेलिंग कर सकते हैं, समझ रहे बात को। लेकिन अगर मार्केट ब्रेक गैप डाउन खुला है, गैप डाउन खुलने के बाद थोड़ा सा ऊपर गया, फिर यहीं पे कंसोलिडेट करने लगा अगर, फिर हम उस दिन को अवॉइड करना पड़ेगा। थर्टी एट थाउजेंड का साइकोलॉजिकल लेवल ब्रेक होकर एक नेगेटिव कैंडल बनाना चाहिए एक फ्रेश सेल फिर से करने के लिए, ये आपको माइंड में होना चाहिए। और जब तक के लिए इतना ही। एक स्टॉक देख लेते हैं, सॉरी एक इतना स्टॉक भी देख लेते हैं, मैंने सेलेक्ट करके रखा है। यहाँ पे मैं आ जाता हूँ, एक है अपना डी एल एफ, यहाँ पे लगा नहीं है डी एल एफ ना, हाँ ठीक है। तो अब डी एल एफ में देखिए पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे एकदम सुंदर सा पैटर्न है, कुछ नहीं करना है, आंख बंद करके तीन सौ छिहत्तर के नीचे निकलता है, पकड़ के भेज देना है। कैसे भेज देना भैया, क्या लॉजिक है? लॉजिक आपको समझ में आ गया है, बट फिर भी एक बार बता देता हूँ। यहाँ पे सपोर्ट, यहाँ पे सपोर्ट, सेम उसी सपोर्ट के बाद फिर से आ रहा है, एक टेस्ट डन, दो टेस्ट डन, तीसरे टेस्ट में मेरा मानना होता है कि मार्केट ब्रेक करता है, तीसरे टेस्ट में ब्रेक करेगा, और अगर तीसरे में ब्रेक नहीं किया तो फिर चौथे में भी ब्रेक नहीं करता है, ये मेरा मानना है। तो ये यहाँ पे आपको मल्टीपल टेस्ट मिले हुए हैं, आप इस पर ट्रेड कर सकते हो कल सेलिंग के लिए। बाइंग के लिए प्लान करना है तो इस लेवल के ऊपर निकलेगा तो बाइंग प्लान करेंगे, वो मैं लगा देता हूँ यहाँ पे three seven three seventy six, और बाइंग के लिए हमारा जो लेवल रहेगा वो रहेगा अप्रॉक्स अप्रॉक्स ये थ्री एट्टी थ्री। ऊपर के कोई लेवल मान्य नहीं है, हम इसे डिलीट कर देते हैं, ठीक है। एक ही स्टॉक डी एल एफ ही डिस्कशन करेंगे, बाकी और भी बहुत सारे स्टॉक्स हैं और वो मैं लाइव मार्केट में आप लोगों को बता दूंगा। लाइव में अगर नहीं होता तो बहुत सारे स्टॉक्स डिस्कशन करने का कोई फ़ायदा है, लेकिन जब लाइव में ही आप लोगों के साथ ही रहना है, है ना, तो फिर इतने स्टॉक्स का कोई मतलब नहीं बन रहा है। तो ठीक है, वेट करते हैं कल का दिन, जब तक के लिए एंजॉय कीजिए। Thank you.